एक और पुलिस लगातार अपराध्यों पर कारवाई करते हुए अपराध्यों पर अंकुष लगाने का प्रयास कर रही है तो वहीं दूसरी ओर हत्या जैसी गंभीर घटनाएं लगातार सामने आ रही है। अपने घर से निकला था और गाउं में जाने की बात घर के लोगों से कही थी इसके बाद वो घर नहीं लोटा। गुरवार किशाम को सुरेंद की रक्त रंजित लाश गाउं के तला मुहला में पड़ी मिली। ग्रामिडों ने उसके परिजनों को सूचना दी जिसके बाद परिजन मौके पर पहुँचे। गटना की जानकारी मिलते ही बमनौरा थाना प्रभारी पुलिस बल के साथ मौके पर महुचे और शफ को कबजे में लेकर पंचिनामा कायरवाई करते हुए पोस्ट मौटम के लिए भिजवाया। ठाना प्रभारी ने बताए कि प्रिथम दृष्टिया मामला हत्या का प्रतीत हो रहा है। गटना इस्तल से साक्ष एकत्रित कर मामले की जाच की जा रही है और जल्द ही मामले का खुलासा किया जाएगा। कारदार हत्यार से सुरेंदर का गला काटिया जिस कारण उसकी मौत हुई है। पीडित परिवार ने जल्द से जल्द आरोपियों को गिरफतार कर सक्त कायरवाही करने की मांगी है। जाएगा परिफतार है। कि शेट की तुपन मेंगा है। कि जोग बजने सोदा लेवी की जूला अपाते ग्राइगान की। तोन ने बताई के सिंफोंट जा बनी का थी। पट की हमकी हो बनी है। परिफतार है। कि शोगी दिखाता सुने बता रही। तोने धवरा से भरी कम जाएगातनों देवाक है। तोने सारो है। तोने दूरी जने गई बहुता है। गुहारा में जवाब लेके आ यप क्या था। गुहारा में जवाब लेके आजब क्या था। साथ चले। सब हम साथ में नहीं किसी पर आपको सकते। नहीं। अब देखो नहीं आपन किसी को नहीं दिना वरता है।